हिंदुस्तान के सामने दो तीन बड़े मुद्दे हैं सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी का और महंगाई का जो रोजगार देने का सिस्टम है वो जो स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाते हैं जो छोटे वियापारी होते हैं वो लोग देते हैं रोजगार जो अरब पती होते हैं, तीन-चार अरब पती हैं अंदुस्तान में वो रोजगार नहीं देते हैं और जब नरेंद्र मोदी जी ने नोट बंदी की और GST, गल्थ GST लागू की तो जो ठोटे विया पारी हैं, जो स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाते हैं, जो देश को रोजगार देते हैं उनकी रीड की हड़ी तूट गई, और सच्चाई आज ये है, कि देश अगर चाहे भी, अपने युवाओं को रोजगार नहीं दे सकता तो सबसे बड़ा मुद्दा देश के सामने ये है, दूसरा मुद्दा महंगाई है, इंटरनाशनल मार्किट पे पे पेट्रोल और दीजल के डाम उपर जाएं या नीचे जाएं, हिंदुस्तान में पेट्रोल और दीजल के डाम उपर ही जाते हैं चाहिए कुछ भी हो जाएं, इंटरनाशनल मार्किट में तेल के डाम गिर जाएं, मगर उसका फाइदा हिंदुस्तान के गरीब लोगों को नहीं मिलता, फाइदा तीन-चार बड़े उद्योग पतियों को मिलता है, आपको याद होगा यूपीए के समय, पेट्रोल के डाम 60 रुपे के थे, याद है आपको, याद है, ठीक है, 60 रुपे के थे, आज क्या है, आज 107 रुपे, तो आपको यह सवाल पूछना है, कि यह जो पैसा है जो आपके जेव में से निकल रहा है यह कहां जा रहा है यह किसकी जेव में जा रहा है यह देखे वह यह देखे आपको यह सब व्यापारियों के जेव में नहीं जा रहा है क्योंकि GST नोट बंदी ने व्यापारियों के जेव में से पैसा निकाला यह चुने हुए दो तीन पांच लगा लो यह चार पांच उद्योग पती हैं हिंदुस्तान में इनको सब एरपोर्ट मिलते हैं रेलवे रेलवेज इनको मिलेगी प्राइवेट यह बी एचेल एचेल यह सब जो सरकारी कंपनी आए के करके इनको मिलेंगी infrastructure का काम ये करते हैं अनाज का storage का काम ये करते हैं बिजली का power generation का काम ये करते हैं तो सारा सारा फाइदा इनी चार पाँच लोगों को जाता है आज कल प्रदान मंत्री जी सेना की बात करते हैं जो भी कांट्राइट्स हतियार के कांट्राइट्स हैं वो सारे के सारे ही नी चार पाँच लोगों हो जाते तो पूरा का पूरा फाइदा चार पाँच लोगों को हो रहा है वो लाको करोर रुपए करजा ले सकते है उनका एक सेकंड में करजा माफ हो जाता है और अगर हमारा किसान 50,000 रुपए का कर्जा माफ करना चाहे एक लाग रुपए का कर्जा माफ करना चाहे तो ये लोग उसका कर्जा नहीं माफ कर सकते